Hello students, welcome to Biomaths classes. तो आज हम HPTET, C P TET, HTET और CTET के लिए जो है अपना टॉपिक रेडी करेंगे और हमारा आज का टॉपिक है नंबर सिस्टम। तो शुरू करते हैं बेटा। सबसे पहले नंबर सिस्टम में डिजिट्स क्या होते हैं? देखो बेटा, ज़ीरो से लेकर नाइन तक, ज़ीरो से लेकर नाइन तक, zero one two three four five six seven eight nine, ये जो बेसिक सिंबल्स हैं इनको हम डिजिट्स बोलते हैं। सारे नंबर्स हम इन्हीं सिंबल्स को यूज़ करके ही रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, किसी भी नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए जो सिंबल्स हम यूज़ करते हैं उनको हम डिजिट्स बोलते हैं। लिखा कैसे जाता है नंबर? देखो, ones place, thousand place, lakhs, crores, ये है। वंस में हमारे पास आ जाता है वन, टेन, हंड्रेड, थाउजेंड में थाउजेंड, टेन थाउजेंड, लैक्स में वन लाख, टेन लाख, करोड़ में one crore and ten crore. तो टेंस में ten raise to power, ones में ten raise to power zero, tens में ten raise to power one, फिर ten raise to power two means hundred, ten raise to power three है तो मीन्स थाउजेंड, अगर ten raise to power four है मीन्स टेन थाउजेंड, लाख है तो ten raise to power five रहेगी। प्लेस वैल्यूज होती हैं ये सारी। टेन लाख पे place value ten raise to power six, crore पर place value ten raise to power seven, ten crore पर प्लेस वैल्यू होती है ten raise to power eight. ठीक है बेटा, जैसे मैंने कोई नंबर लिखा seventy five crore eighty six lakh three thirty five thousand four hundred twelve. ठीक है, इसको नंबर नेम लिखेंगे अगर तो क्या लिखेंगे, seventy five crore eighty six lakh thirty five thousand four hundred and twelve. ठीक है, तो ये सारे इनकी प्लेस वैल्यूज हैं। सेवेंटी फाइव करोड़ मीन्स ये टेन करोड़ है, उसका प्लेस वैल्यू उसकी क्या हो जाएगी, टेन करोड़ की ten raise to power eight के साथ आएगी। अब बेटा दो तरह की वैल्यूज होती हैं, एक फेस वैल्यू एक प्लेस वैल्यू। फेस वैल्यू क्या होती है? फेस वैल्यू डिजिट की उस खुद नंबर डिजिट खुद अपने आप की फेस वैल्यू होती है। जैसे मैंने एक नंबर लिखा है five three four eight one, तो इसकी फेस वैल्यू यहाँ पे फाइव की फेस वैल्यू फाइव होगा, थ्री की फेस वैल्यू थ्री, फोर की फेस वैल्यू फोर, एट की face face value eight, one की फेस वैल्यू वन होगा। इसके बाद बेटा प्लेस वैल्यू क्या होती है? Place value of digit in a number वो चेंज होती है according to change of its place. ठीक है, जैसे जैसे हम प्लेस चेंज करते हैं प्लेस वैल्यू भी डिजिट की चेंज होती है। Place value of digit in a number changes according to the change of its place. जैसे मैं यहाँ पे थ्री की बात करूँ, इस थ्री की प्लेस वैल्यू होगी three into ten raise to power three. इसका प्लेस देखो one, ones, tens, hundreds, thousand, thousand place है और इसकी फेस वैल्यू थ्री है, three multiplied by ten raise to power three. इस थ्री की प्लेस वैल्यू क्या हो जाएगी, Three multiplied by hundreds place पे है, ये टेंस प्लेस पे है, जिस भी प्लेस पे रहेगी, ये कौन से प्लेस पे है, थ्री इंटू टेन, ये टेंस प्लेस पे है, वंस प्लेस पे सेवन है, इस थ्री की प्लेस वैल्यू हो जाएगी थ्री इंटू टेन, इस प्लेस वैल्यू हो जाएगी इस थ्री की three into ten raise to power three. इसके बाद बेटा हम अब नंबर सिस्टम के बारे में स्टडी करेंगे। जो नंबर्स हैं नंबर सिस्टम में बेटा बेसिकली वो दो तरह के होते हैं, एक रियल नंबर्स, एक इमेजिनरी नंबर्स। अब जो रियल नंबर्स होते हैं ये वो नंबर्स होते हैं जिनके जब आप स्क्वायर्स करो तो वो पॉजिटिव नंबर्स आते हैं। इमेजिनरी नंबर्स जो होते हैं इन नंबर्स के स्क्वायर्स पॉजिटिव नहीं होते, वो नेगेटिव में ही रहते हैं। इसमें एग्जाम्पल्स आ जाती है जैसे root minus one, root minus seven, root के अंदर नेगेटिव साइन, स्क्वायरिंग करोगे तो क्या आ जाएगा, नेगेटिव ही रहेगा। इसका स्क्वायर करोगे माइनस वन, इसका स्क्वायर करोगे माइनस सेवन, इसमें आ जाते हैं वन रूट सेवन, है ना, स्क्वायर करोगे तो वन आएगा, सेवन आएगा। इमेजिनरी नंबर्स आपके आ गए, आगे आते हैं रियल नंबर्स, है ना। रियल नंबर्स जो हैं उनको फर्दर दो टाइप्स में डिवाइड किया गया है, rational numbers, irrational numbers. Rational numbers वो नंबर्स होते हैं जिनको हम पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिख सकते हैं, वेयर पी एंड क्यू क्या होते हैं, को प्राइम। इनमें कॉमन फैक्टर वन होता है और कंडीशन होती है Q is not equals to zero. But irrational numbers इनको हम पी अपॉन क्यू की फॉर्म में नहीं लिख सकते। फिर आगे रैशनल नंबर की टाइप्स होती हैं, natural numbers, whole numbers, integers, fractions, even numbers, odd numbers, prime numbers, composite numbers, co prime numbers, एक और होते हैं ट्विन प्राइम नंबर्स। ठीक है, तो ये सारी आगे रैशनल नंबर्स की आगे फर्दर कैटेगरीज हैं। तो आप सिंपल सी एक बात याद रखो, natural number, whole number, integers, fractions, even number, odd number, prime, composite number, co prime numbers, twin prime numbers. Co prime को रिलेटिव प्राइम नंबर्स भी बोलते हैं। ये सारे किस में इंक्लूड हो जाते हैं, रैशनल नंबर्स में। अगर इसमें इरेशनल भी प्लस कर दे तो ये बन जाते हैं रियल नंबर्स। अगर प्लस इमेजिनरी नंबर्स भी प्लस कर दे तो ये सारा पूरा नंबर सिस्टम बन जाता है। अब बेटा यही नंबर सिस्टम हमने वन बाय वन स्टडी करना है। पहले ये इनकी बेसिक्स करेंगे, इसके बाद इनके एमसीक्यूज करेंगे। रियल नंबर्स मैंने अभी बता दिया, रियल नंबर्स होते हैं वो नंबर्स जिनकी स्क्वेयरिंग हमें पॉजिटिव आंसर देती है। ठीक है, रियल नंबर्स को बेटा कैपिटल आर से रिप्रेजेंट करते हैं। फिर है इमेजिनरी नंबर्स, इनकी स्क्वेयरिंग हमें पॉजिटिव आंसर्स नहीं देती। इसमें एग्जाम्पल्स में मैंने आपको दिया ही था, माइनस थ्री रूट के अंदर माइनस रूट सेवन। ठीक है, फिर आते हैं रैशनल नंबर्स, वो नंबर्स जिनको हम पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिख सकते हैं, P upon Q where P and Q are co prime and Q is not equals to ज़ीरो। फिर हमारे पास जो रेशनल नंबर्स होते हैं ना बेटा, इनको हम कैपिटल क्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। जो रेशनल नंबर्स होते हैं वो टर्मिनेटिंग भी हो सकते हैं, नॉन टर्मिनेटिंग भी हो सकते हैं। टर्मिनेटिंग रेशनल नंबर्स किस टाइप के होंगे ये मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देती हूँ। जैसे सपोज करो हम टर्मिनेटिंग रेशनल नंबर्स की बात करें, अगर हम टर्मिनेटिंग पेज देख रही हूँ मैं एक सेकेंड, इसी की ये देखो बेटा, टर्मिनेटिंग रेशनल नंबर्स, जो रेशनल नंबर्स हैं they are further two types. एक होते हैं टर्मिनेटिंग, एक होते हैं नॉन टर्मिनेटिंग। ठीक है बेटा, टर्मिनेटिंग मीन्स जिनमें रिमाइंडर ज़ीरो आ जाए, जिनकी डिवीज़न ख़त्म हो जाए, क्वोशंट आ जाए, एक वैल्यू आ जाए फिक्स। नॉन टर्मिनेटिंग जिनमें रिमाइंडर ज़ीरो नहीं आता। जैसे आपने डिवाइड किया टेन को फाइव से, फाइव टू ज़ा टेन, रिमाइंडर ज़ीरो आ गया, ये टर्मिनेटिंग रैशनल नंबर है। यही आप टेन को थ्री से डिवाइड करो, थ्री थ्री ज़ा नाइन, वन रिमाइंडर पॉइंट, three three ज़ा नाइन, ये चलता ही रहेगा थ्री थ्री, रिमाइंडर ज़ीरो आएगा ही नहीं, तो ये नॉन टर्मिनेटिंग नंबर है। ठीक है, टर्मिनेटिंग, नॉन टर्मिनेटिंग। अब जो इरेशनल नंबर्स होते हैं ना बेटा, इरेशनल नंबर्स, वो भी नॉन टर्मिनेटिंग होते हैं। अगर तो टर्मिनेटिंग आ गया फिर तो हमें क्लियर है कि वो रेशनल नंबर है, बट अगर नॉन टर्मिनेटिंग आ गया, अब वो रेशनल है या इरेशनल, वो कैसे पता करेंगे? अगर तो वो नॉन टर्मिनेटिंग है और पीरियोडिक है, पीरियोडिक कह लो, रेकरिंग नंबर बोल दो उसको, या रिपीटिंग बोल दो, जो क्वेश्चन है वो रिपीट हो रहा है, ठीक है, सेम डिजिट्स जो रिपीट होती रही हैं हर बार, तो वो हो जाता है हमारा रैशनल। इसमें नॉन टर्मिनेटिंग भी होता है और नॉन रिपीटिंग भी होता है, उसमें कोई डिजिट्स जो होती हैं वो पीरियोडिक नहीं होता, वो नॉन पीरियोडिक कह लो, ठीक है, या फिर नॉन पीरियोडिक, नॉन रेकरिंग या फिर नॉन रिपीटिंग रहता है। अब देखो बेटा, रैशनल नंबर टर्मिनेटिंग भी हो सकते हैं, नॉन टर्मिनेटिंग एंड रिपीटिंग भी हो सकते हैं। इरेशनल नंबर की बात करते हैं तो number which can't be expressed in P upon Q, ये नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग होते हैं। और रेशनल नंबर को क्यू से रिप्रेजेंट करते हैं, इरेशनल को मैं आर माइनस क्यू लिखा, आर मीन्स रियल नंबर्स में से अगर रेशनल माइनस कर दो तो इरेशनल बचे हमारे पास, ठीक है, क्योंकि हम ये पहले ही कर चुके हैं कि जो नंबर्स हैं रियल नंबर्स और इमेजिनरी होते हैं और रियल नंबर्स फर्दर रेशनल और इरेशनल में डिवाइड होते हैं। अब रेशनल नंबर नेचुरल नंबर्स में डिवाइड हुए, नेचुरल नंबर्स होते हैं काउंटिंग नंबर्स वन से लेकर इन्फिनिटी तक। सबसे स्मॉलेस्ट नेचुरल नंबर वन होता है, लार्जेस्ट नेचुरल नंबर अभी तक प्रेडिक्ट नहीं, हम प्रेडिक्ट नहीं कर सकते, इसलिए उसको इन्फिनिटी से रिप्रेजेंट कर देते हैं। फिर आते हैं बेटा जो कलेक्शन ऑफ नेचुरल नंबर्स है कैपिटल एन से रिप्रेजेंट करते हैं।
ठीक है, नेचुरल नंबर्स के बाद हमारे पास आते हैं होल नंबर्स। सारे natural numbers including zero. Natural numbers में ज़ीरो नहीं होती, बट अगर नेचुरल नंबर्स में हम ज़ीरो भी लिख दें तो वो बन जाते हैं whole numbers. Counting numbers including zero, तो इसको हम डब्ल्यू से रिप्रेजेंट करेंगे। ये होते हैं ज़ीरो वन टू थ्री। तो smallest whole number zero, largest whole number can't predict, infinity. फिर आते हैं इंटीजर्स। इंटीजर्स में बेटा सारे जो नेचुरल नंबर्स हैं इंक्लूडिंग ज़ीरो, या कह लो सारे whole numbers and negative of natural number, उन सब की जो कलेक्शन है उसको हम इंटीजर्स बोलते हैं। Collection of all whole numbers and negative of natural numbers are integers. Integers को z से भी रिप्रेजेंट करते हैं, i से भी रिप्रेजेंट करते हैं। ये देखो माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी तक है। ना ही स्मॉलेस्ट इंटीजर हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं, ना ही largest integer. Integer greater than zero, they are known as positive integers. उसको आई प्लस से रिप्रेजेंट करते हैं, one two three so on. Integers less than zero are called negative integers, I negative. ठीक है, तो ये minus three minus two minus one. इसके बाद बेटा अगर हम इंटीजर्स में ज़ीरो इंक्लूड कर दें, पॉजिटिव इंटीजर्स में ज़ीरो इंक्लूड कर दें, फिर हम उनको पॉजिटिव इंटीजर्स नहीं बोलेंगे, हम उनको बोलेंगे नॉन नेगेटिव इंटीजर्स। और सिमिलरली अगर नेगेटिव इंटीजर्स में ज़ीरो इंक्लूड कर दें, अब हम उनको नेगेटिव इंटीजर्स नहीं बोलेंगे, अब हम बोलेंगे नॉन पॉजिटिव इंटीजर्स। इसके बाद हमने किया even numbers. Numbers which are divisible by two are called even numbers. जो टू पे डिविजिबल होते हैं, जो टू के मल्टीपल्स होते हैं। स्मॉलेस्ट इवन नंबर होता है two, largest even number again we can not predict. ठीक है, और दो इवन नंबर्स का सम, उनका डिफरेंस और उनका प्रोडक्ट भी इवन नंबर होता है। आप दो इवन नंबर्स को ऐड करो, two plus two four, minus करो eight minus six two, multiply करो टेन मल्टीप्लाइड बाय फोर फोर्टी। दो इवन नंबर्स का सम भी इवन होता है, दो इवन नंबर्स का डिफरेंस भी इवन होता है, दो इवन नंबर्स का प्रोडक्ट भी इवन होता है। ऑड नंबर्स वो नंबर्स जो टू पे डिविजिबल नहीं होते, उनको हम ऑड नंबर्स बोलते हैं। ठीक है, smallest odd number one, largest odd number फिर से प्रेडिक्ट नहीं किया जा सकता। फिर आते हैं बेटा प्राइम नंबर्स। प्राइम नंबर्स वो नंबर्स हैं जिनमें एग्जैक्टली दो फैक्टर्स होते हैं, एक तो वन और दूसरा number itself. Smallest prime number होता है टू। मैं एग्जांपल दे देती हूँ, जैसे सेवन है, seven is a prime number. Seven या तो वन पे डिविजिबल होगा या फिर सेवन पे खुद, इसके अलावा और किसी टेबल पे नहीं आएगा ये। ठीक है, स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर टू है।
और इवन प्राइम नंबर टू है और टू अकेला इवन प्राइम नंबर है, बाकी सारे प्राइम नंबर्स ऑड हैं। There is only two which is even prime number. Largest prime number भी हम नहीं प्रेडिक्ट कर सकते। फिर होते हैं बेटा कंपोजिट नंबर्स। कंपोजिट नंबर्स वो नंबर्स जिनके दो से ज़्यादा फैक्टर्स होते हैं, उनको कंपोजिट नंबर्स बोलते हैं। सबसे स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर फोर है, इसके फैक्टर्स वन टू फोर, ये वन पे भी डिविजिबल है, टू पे भी डिविजिबल है, फोर पे भी डिविजिबल है। तो स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर फोर है। Largest composite number again we can not predict. तो जो वन है ना बेटा, ना ही वो प्राइम नंबर्स में इंक्लूड होता है ना ही कंपोजिट नंबर्स में। फिर आते हैं को प्राइम नंबर्स और relatively prime numbers, numbers having only one as their common factors. बेटा इसको प्राइम में जरूरी नहीं कि प्राइम नंबर्स हो, ऐसे कोई भी दो नंबर्स जिनमें कॉमन फैक्टर वन हो, जैसे मैंने लिखा फोर नाइन, फोर भी प्राइम नंबर नहीं है, कंपोजिट नंबर है, नाइन भी एक कंपोजिट नंबर है, बट इन दोनों में वन के अलावा और कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है। ठीक है, इनका कॉमन फैक्टर क्या है, वन, तो इनको हम क्या बोलेंगे, को प्राइम नंबर्स या फिर रिलेटिव प्राइम नंबर्स। ऐसे ही मैं सेवनटीन और ट्वेंटी वन लिख दूं, सेवनटीन प्राइम नंबर है, ये कंपोजिट नंबर है, इनमें भी कॉमन क्या है, वन। तो ऐसा नहीं है कि इसमें प्राइम नंबर्स ही होने चाहिए, प्राइम नंबर्स भी हो सकते हैं, प्राइम नंबर्स भी आप लिख सकते हो सेवन और दूसरा नाइनटीन लिख लेते हैं। प्राइम नंबर्स हैं, इनमें भी कॉमन फैक्टर वन है, ये दोनों ही प्राइम नहीं है, इनमें एक प्राइम है एक कंपोजिट है। तो ऐसे कोई भी दो नंबर्स का पेयर जिसमें कॉमन फैक्टर सिर्फ वन हो, उनको हम बोलते हैं को प्राइम नंबर्स। ठीक है, इसके अलावा बेटा हमारे पास होते हैं twin prime numbers. Twin prime numbers ये दो कॉन्जिक्यूटिव प्राइम नंबर्स, मतलब जैसे थर्टीन एक प्राइम नंबर है, नेक्स्ट प्राइम नंबर क्या आया सेवनटीन, तो ये हमारे ट्विन प्राइम नंबर्स आ गए। टू कॉन्जिक्यूटिव प्राइम नंबर्स, उनको हम बोलते हैं ट्विन प्राइम नंबर्स। ठीक है, या फिर जैसे हमने प्राइम नंबर लिखा ट्वेंटी थ्री, उसका नेक्स्ट प्राइम नंबर आ गया ट्वेंटी नाइन, तो ये भी हमारे ट्विन प्राइम नंबर्स हैं। अब बेटा ये सिर्फ नंबर सिस्टम पढ़ा है, ठीक है, अगली क्लास में हमने इसके आगे वाला कॉन्सेप्ट करना है, बट जितना कॉन्सेप्ट अभी मैंने डिस्कस किया उसके ऊपर बेस्ड कुछ एमसीक्यूज हैं, अभी हम वो डिस्कस करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन जो है आपका, which of the following is a real number. अब हमें पता है ना ये क्या है बेटा, फ्रैक्शन में लिखा हुआ है P upon Q, sorry P upon Q है रैशनल नंबर, ये भी एक रैशनल नंबर है, ये एक नेचुरल नंबर है, तो ये सारे ही रियल नंबर्स में इंक्लूड होते हैं। रियल नंबर में नेगेटिव नंबर्स भी इंक्लूड होते हैं, इंटीजर्स, ठीक है। रियल नंबर में रैशनल नंबर्स भी इंक्लूड होते हैं, रियल नंबर्स में नेचुरल नंबर्स भी इंक्लूड होते हैं। तो इसका आंसर आ जाएगा ऑल ऑफ these, ये सारे ही आपके रियल नंबर्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, if number this one ये आपका एक नंबर दिया हुआ है, find sum of place value of both nines. इसमें बेटा ये नंबर है nine eight seven three nine two four six. इसमें दोनों प्लेस वैल्यूज, पहले दोनों नाइन्स की प्लेस वैल्यूज फाइंड करते हैं। इसकी प्लेस वैल्यू आएगी nine into ten raise to power three, इसकी प्लेस वैल्यू आ जाएगी nine into ten raise to power one two three four five six seven seven. तो ये आपका क्या आ जाएगा बेटा, दोनों का सम करना है आपने, सम करेंगे अभी हम नाइन पीछे seven zeros one two three four five six seven, ये है नाइन और थ्री जीरोस वन टू थ्री और ये नाइन, ऐड करोगे ये थ्री जीरोस नाइन फिर थ्री जीरोस नाइन, कौन सा आंसर आ गया बेटा, ये आ गया आपका आंसर। नेक्स्ट एमसीक्यू हमारा है, अभी हमारे टू एमसीक्यूज हुए हैं, एक सेकेंड ये बीच में एक पेज स्किप हो गया। हाँ जी बेटा, third MCQ, find sum of face value of the all the eights in the number this. इसमें जितने भी एट हैं इस गिवन नंबर में उनकी फेस वैल्यू, देखो हम पहले ही पढ़ चुके हैं जो फेस वैल्यू होती है वो नंबर इटसेल्फ होता है। ये एक एट आया, ये दूसरा एट, इसकी फेस वैल्यू भी एट, इस फेस, इस एट की भी फेस वैल्यू एट, तीनों का sum eight plus eight sixteen plus eight twenty four, इनमें ट्वेंटी फोर ही रहा। ठीक है बेटा। Next, total number of prime factors which are contained in thirty raise to power six is. तो बेटा प्राइम फैक्टर्स, पहले तो थर्टी की हम प्राइम फैक्टराइजेशन कर लेते हैं। प्राइम फैक्टराइजेशन करोगे, एलसीएम लेकर आप लोगों को आता ही है, ठीक है। मैं डायरेक्ट लिखती हूँ, देखो सिक्स फाइव ज़ा थर्टी होते हैं और सिक्स के फैक्टर्स होते हैं two into three, two into three six into five, ये प्राइम फैक्टर्स हो गए थर्टी के। हमें किसकी प्राइम फैक्टर्स फाइंड आउट करने हैं, उन total number of prime factors find करने हैं थर्टी रेज टू पावर सिक्स के। रेज टू पावर सिक्स कर दी, इसकी भी रेज टू पावर सिक्स कर दी। अब इसमें देखो यहाँ पे इसके जो प्राइम फैक्टर्स आए thirty raise to power six के, सिक्स टाइम्स टू आया, six times three, six times five, तो टोटल कितने प्राइम नम प्राइम फैक्टर्स बने, six times two plus six times three plus six times five, six plus six twelve plus six eighteen, तो इसका आंसर हमारा आ गया एटीन। हाँ जी बेटा, तो इसमें हमारे पास आ जाएगा total number of digits are required to make a book of two hundred pages. एक टू हंड्रेड पेजेस वाली बुक को बनाने के लिए हमें कितने डिजिट्स चाहिए, तो हम क्या लिखेंगे, number of पेजेस लिखते हैं, नंबर ऑफ पेजेस कितने हैं वन डिजिट के लिए, number of pages of one digit. One digit वाले बेटा कितने पेज हुए, one two nine, one two nine ही होंगे ना, वो होंगे नाइन पेज। फिर number of pages having two digits, हाँ जी कितने पेज होंगे जिन पे टू डिजिट्स होंगी, टू डिजिट्स कौन सी होंगी, टेन से लेकर नाइन्टी नाइन, कितने पेज हुए नाइन्टी। फिर हमारे पास आ जाएगा number of pages having three digits. Three digits कहाँ से कहाँ तक होंगी, हंड्रेड से लेकर टू हंड्रेड, तो ये कितने पेज हो गए वन हंड्रेड वन। अब हमें क्या फाइंड करना है, required, required total number of digits, total number of digits. तो देखो बेटा nine one digits, one digit वाले कितने डिजिट्स हैं हमारे पास, nine. Two, two place digits वाले हमारे पास कितने पेजेस थे, नाइन्टी, मतलब टू डिजिट्स वाले कितने डिजिट्स हमारे पास पेजेस पे हैं, नाइन्टी पेजेस हैं जिन पे टू डिजिट्स हैं, और वन हंड्रेड वन पेजेस ऐसे हैं जिन पर थ्री डिजिट्स हैं। नाइन इंटू वन नाइन हो जाएगा, नाइन टू ज़ा एटीन, वन एट्टी, ये हो गया थ्री हंड्रेड थ्री। तीनों को प्लस कर दो, तीनों को प्लस किया तो हमारे पास जो आंसर आ गया वो आ गया nine plus three twelve, four ninety two. अब हमारी ऑप्शंस में चेक करते हैं हम, फोर नाइन्टी टू है तो सी ऑप्शन हमारा राइट आंसर आ गया। इसके बाद बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये फोर्थ क्वेश्चन, फिफ्थ क्वेश्चन था। अब हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसमें देखो एवरी रैशनल नंबर इज, हर एक रैशनल नंबर क्या है, every rational number is a natural number, integer, real number, whole number. अब इसमें आंसर क्या आएगा बेटा हमारा, हाँ जी एवरी रैशनल नंबर हमने इसी के रिगार्डिंग अब देखना है, तो इसका हमारा आंसर क्या आ जाएगा बेटा। देखो जो रैशनल नंबर्स हैं, नेचुरल नंबर्स भी रैशनल नंबर्स होते हैं, अपॉन में वन आ जाता है, इंटीजर्स हैं वो भी रैशनल नंबर का ही पार्ट है, रियल नंबर में सारा कुछ ही आ जाता है, इंक्लूड होता है, तो इसका एग्जैक्ट आंसर हमारा रियल नंबर आएगा। हर एक रैशनल नंबर एक रियल नंबर होता ही होता है। रैशनल नंबर्स हमने जो है रियल नंबर्स को रैशनल और इरेशनल में किया था, ठीक है। देखो अगर हम ये बोलें हर एक रियल नंबर रैशनल नंबर नहीं होता, बट हर रैशनल नंबर रियल नंबर होता है। रियल नंबर में नेचुरल भी इंक्लूड हो गए, इंटीजर्स भी इंक्लूड हो गए, तो इसका एक्यूरेट आंसर हमारा आ जाएगा real number.
होल नंबर्स भी इंक्लूड हो गए उसमें, ठीक है। बिटवीन टू रैशनल नंबर, बेटा दो रैशनल नंबर्स के बीच में there are infinite number of rational numbers and irrational numbers. कोई भी दो रैशनल नंबर, हम दो और तीन बात करें तो इनके बीच में इनफाइनाइट रैशनल नंबर है, इनफाइनाइट ही इरेशनल नंबर्स हैं। तो चलो इसका ऑप्शन देखते हैं। There is no rational number, there is exactly one rational number, there are infinitely many rational number, there are only rational numbers and no irrational. ये तो किसी हालत में ठीक नहीं है, वन भी नहीं, बहुत सारे होते हैं रैशनल नंबर। तो इसका आंसर हम ये करेंगे, there are infinitely many rational number. अगर इसमें ना ये लास्ट वाले ऑप्शन की जगह पे ये होता there are infinitely many rational and infinitely many irrational numbers, तो हमारा आंसर वो होता, बट क्योंकि वो ऑप्शन नहीं दी हुई तो there are infinitely many rational number answer रहेगा। नेक्स्ट है बेटा, for some integer q every odd integer is of the form, कौन सी फॉर्म में होगा? देखो जो इवन नंबर्स होते हैं वो टू क्यू, टू के मल्टीपल्स हैं, क्यू की वैल्यू वन टू थ्री कुछ भी करो तो टू क्यू होते हैं। इवन नंबर में अगर हम प्लस वन कर दें तो वो बन जाता है ऑड नंबर। इनमें देखो ये ऑप्शन हमारा आंसर आ गई। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे हम, एट्थ क्वेश्चन के बाद हमारा नाइन्थ क्वेश्चन। देखो बेटा, decimal expansion of number root two, root two की जो डेसिमल एक्सपेंशन है, फाइनाइट डेसिमल तो है नहीं, इरेशनल नंबर होता है रूट में, ठीक है। One point four one four two one, one point four one होती है, बट आगे वाली हमने अभी नहीं वो बोलेंगे, ठीक है, खत्म हो गया ना ये, आगे खत्म तो होता ही नहीं है, वो इरेशनल नंबर है, नॉन टर्मिनेटिंग होता है, तो ये खत्म होगी वैल्यू, तो ये भी नहीं हम कंसिडर कर सकते। Non terminating recurring, non terminating तो होता है बट इरेशनल नंबर है तो रेकरिंग तो होगा नहीं, वो क्या होगा, नॉन रेकरिंग। तो हमारा क्या आंसर आ जाएगा, नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रेकरिंग, ठीक है, रिपीटिंग नहीं होता ना, नॉन रिपीटिंग। नेक्स्ट है product of any two irrational numbers. तो बेटा इसके लिए मैं एक कॉन्सेप्ट आपको बताऊंगी। कोई भी दो हम इरेशनल नंबर्स की बात करेंगे, एक सेकेंड, देखो ये रूल याद रखो, एक रेशनल नंबर में दूसरा रैशनल नंबर ऐड करोगे तो रिजल्ट हमेशा रैशनल नंबर रहेगा। रैशनल नंबर में से एक रैशनल नंबर माइनस करोगे तब भी रिजल्ट रैशनल नंबर रहेगा। दो रैशनल नंबर्स को मल्टीप्लाई करोगे तब भी रिजल्ट रैशनल नंबर आएगा। दो रैशनल नंबर्स को डिवाइड करोगे तब भी रिजल्ट रैशनल नंबर आएगा। अब एक इरेशनल नंबर में एक इरेशनल रैशनल नंबर ऐड करोगे तो रिजल्ट हमेशा इरेशनल आएगा। इरेशनल और रैशनल को सब्ट्रैक्ट करोगे तो रिजल्ट इरेशनल आएगा।
इरेशनल और रैशनल को मल्टीप्लाई करोगे तो रिजल्ट इरेशनल आएगा, इरेशनल एंड रैशनल को डिवाइड करोगे तो भी रिजल्ट इरेशनल आएगा। अब देखो, दो इरेशनल नंबर्स को ऐड करोगे तो आपका रिजल्ट रैशनल भी हो सकता है, इरेशनल भी, it depends, हम कुछ नहीं बोलेंगे, बोल सकते। अगर दो इरेशनल नंबर्स को सब्ट्रैक्ट करते हो तब भी आपका रिजल्ट रैशनल भी हो सकता है, इरेशनल भी। अगर दो इरेशनल नंबर्स को मल्टीप्लाई करते हो तब भी रिजल्ट रैशनल भी हो सकता है, इरेशनल भी। और अगर दो इरेशनल नंबर्स को डिवाइड करोगे तब भी आपका रिजल्ट रैशनल भी हो सकता है, इरेशनल भी। ठीक है, तो ये कॉन्सेप्ट इसमें हम यूज करेंगे। The product of two irrational numbers, दो इरेशनल नंबर्स हैं तो मैंने अभी बताया आपको दो इरेशनल नंबर्स का प्रोडक्ट रैशनल भी हो सकता है और इरेशनल भी। तो फिर हम क्या बोलेंगे, product of any two irrational numbers is always irrational नहीं, always rational no, always rational तो होता अगर दोनों रैशनल होते, ऑलवेज इरेशनल तब होता अगर एक रैशनल और एक इरेशनल का प्रोडक्ट होता। Always integer no, sometimes rational sometimes irrational, yes, दोनों में से कुछ भी हो सकता है, कई बार रैशनल कई बार इरेशनल। एग्जाम्पल चाहिए तो आपको एग्जाम्पल दे देती हूँ। देखो, अगर आप टू रूट थ्री को मल्टीप्लाई करते हो रूट थ्री से, root three into root three three हो जाएगा, two into three six, rational आ गया, ये दोनों इरेशनल्स का प्रोडक्ट। और अगर आप लोगों को दो irrational numbers two root three and root five है, अब इनका product two into root five into root three root fifteen, ये इरेशनल आ गया। कभी रैशनल हो सकता है कभी इरेशनल। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट है which of the following is irrational, इनमें से कौन सा इरेशनल है। देखो रूट फोर तो टू हो गया, रूट थ्री क्या नाइन क्या हो गया थ्री। जो इरेशनल नंबर्स है ना, रूट के अंदर ऐसे नंबर्स देखो जो प्राइम है। ठीक है, अगर हम इसकी बात करें रूट ट्वेल्व, ये बना four into three upon root three, four का तो टू बाहर आ जाएगा, root three upon root three, ये कैंसिल होके टू बचा, ये भी रैशनल है। एट्टी वन की बात करेंगे, नाइन इंटू नाइन तो ये नाइन आ गया, ये भी रैशनल, तो रूट सेवन आपका आंसर आएगा। ठीक है, अगर आपको इसके जो मैंने ये आपको रूल्स बताए हैं इनका भी आप लोगों को एग्जाम्पल्स चाहिए तो आप मेरा एक और वीडियो है, मैं उसका डिस्क्रिप्शन ऐड कर दूंगी इस वीडियो में, आप उस वीडियो को देख सकते हो, वहाँ पे मैंने विद एग्जाम्पल्स ये सारा एक्सप्लेन किया हुआ है। ठीक है, इतनी डिटेल में आपको ज़रूरत नहीं है, आप रिजल्ट्स याद रख लो, आपको एमसीक्यूज रिजल्ट्स से ही कर सकते हो।
नेक्स्ट है हमारा two root three plus root three. देखो ये इरेशनल नंबर में इरेशनल ऐड किया तो रिजल्ट क्या आ जाएगा टू, और यहाँ पे हम क्या ले लेंगे one, two root three plus one root three, three root three. Multiply किया root ten into root fifteen, तो बेटा देखो root ten into root fifteen, root ten आपका क्या बनता है two multiplied by five into ये बना five multiplied by three, five इनको जब इकट्ठा मल्टीप्लाई करा तो ये बना two into five into five into three, ये फाइव रूट से बाहर आ जाएगा, टू इंटू थ्री सिक्स, तो फाइव रूट सिक्स आपका आंसर आ जाएगा। पाई मैंने पहले ही बताया पाई क्या होता है, इरेशनल नंबर, ठीक है। आप बोलोगे पाई की वैल्यू तो हम थ्री पॉइंट वन फोर लेते हैं टर्मिनेटिंग, पर बेटा वो ट्वेंटी टू अपॉन सेवन की वैल्यू होती है जो अप्रॉक्सीमेटली पाई की वैल्यू के इक्वल होती है। That's why हम पाई की जगह पर थ्री पॉइंट वन फोर या फिर ट्वेंटी टू अपॉन सेवन लेते हैं। बट अगर पाई की वैल्यू देखोगे वो इरेशनल नंबर है, वो नॉन टर्मिनेटिंग चलती ही जाती है आगे तक। A rational number between root two and root three is, अब देखो रूट टू की value one point four one four and so on चलती है, रूट थ्री की वैल्यू तो one point seven three two and so on. इन दोनों के बीच में देखो वन पॉइंट एट तो आता नहीं, मल्टीप्लाई करके रूट सिक्स अपॉन टू आएगा, हमें नहीं पता क्या आएगा, ये भी नहीं। वन पॉइंट फाइव देखो वन पॉइंट फोर और वन पॉइंट फाइव के बीच में, सेवन के बीच में कहीं आ रही है, तो हमारा आंसर आ गया वन पॉइंट फाइव। तो बेटा इस टाइप के आपके एमसीक्यूज रहेंगे। हम नेक्स्ट कॉन्सेप्ट जो करेंगे साथ में उसके भी मैं एमसीक्यू साथ में करवाऊंगी। और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you.